Hi guys, food way to heart में आपका स्वागत है। गाइस, आज की ये रेसिपी चॉकलेट लवर्स और उन्हें जिन्हें कुकिंग नहीं आती दोनों के लिए ही स्पेशल होने वाला है। इस स्वीट को वो लोग भी बना सकेंगे जिन्हें कुकिंग नहीं आती है और जिन लोगों की चॉकलेट फेवरेट है उनके तो मज़े ही होने वाले। और मज़े की बात तो ये है कि इसमें जो स्टफिंग होगी वो भी चॉकलेट एंड जेम्स की होगी, जो कि हम सभी की बहुत ही फेवरेट है। जिन लोगों को मिल्क चॉकलेट पसंद है वो मिल्क की स्टफिंग करेंगे और जिन्हें डार्क चॉकलेट पसंद है वो डार्क की कर सकते हैं। तो चलिए इस आसान सी बनने वाली मिठाई को जल्दी से बनाते हैं। chocolate Gujiya को बनाने के लिए हमने लिए हैं ये सिक्स Oreo Biscuit के पैकेट, जो ईच टेन रुपीज़ का है। आप कम बनाना चाहें तो कम बिस्किट ले लें। तो हम इस सभी बिस्किट के पैकेट को यूज़ करेंगे और इनके अंदर जो क्रीम है उसे भी हम अपनी गुजिया में यूज़ करेंगे। उससे ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी। आप चाहें तो वाइट वाली स्टफिंग वाली भी बिस्किट ले सकते हैं, जिसमें कि वाइट वाइट वाली क्रीम होती है वो वाली। मैंने मिक्स लिए हैं दोनों। अब हमें मिक्सर ग्राइंडर में इसे अच्छे से पीस लेंगे और फाइव चम्मच हम इसमें चीनी मिलाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने ये छोटी चम्मच से फाइव सिक्स चम्मच चीनी इसमें मिलाई है। इसे अच्छे से बिल्कुल पाउडर फॉर्म में बना लेंगे। इसमें दरदरापन नहीं होना चाहिए, ताकि जब हम इसका डो लगाएं तो बहुत बहुत ही सॉफ्ट एंड स्मूथ हो। अब बस हम थोड़ा सा दूध इसमें मिलाएंगे और इसका डो लगाएंगे। आपको मिल्क गलती से भी एक साथ नहीं डालना। आप एक गिलास में वन फोर्थ गिलास ले लें और उसे धीरे धीरे इसमें डालें। ये देखिए, ये मैंने एक डो लगा लिया है। जिस तरह का डो हम रोटी बनाने में लेते हैं, बस नॉर्मल हमें वैसा ही डो इसके लिए लगाना है। ये आप देख सकते हैं डो कितना चिकना है और सॉफ्ट है। अब मैं इसे फ्रिज में सेट होने के लिए 15 मिनट्स के लिए रख दूंगी। तक हमारा डो सेट होगा, हम एक चॉकलेट की लॉलीपॉप बना लेते हैं। ये देखिए, मैंने इसी डो से एक राउंड बॉल बनाई है और उसे हाथ से हल्का दबाकर इस तरह से फ्लैट कर लिया है। अब मैं इस पर जेम्स लगा दूंगी। अब आप तो जानते ही हैं, जेम्स एंड चॉकलेट तो सबकी फेवरेट होती है, तो ये लॉलीपॉप आप किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं। अब इसे हम हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि इसमें अच्छे से जैम सेट हो जाए, जैसे कि हमारी रिंग में डायमंड होता है।
बस, अब देखिए, हम हम गुजिया की प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये मैं उसके लिए स्टफिंग रेडी कर रही हूँ। मैंने ये मिल्क चॉकलेट ली है, मिल्की बार। आप अपनी पसंद की चॉकलेट इसमें ले सकते हैं। थोड़ी तो मैं ग्रेट करूँगी और कुछ मैं इसमें पीसेस यूज़ करूँगी, जिससे कि स्टफिंग बहुत अच्छी हो। जैसे कि नॉर्मल गुजिया में हम कोकोनट की स्टफिंग करते हैं, उसी तरह से मैंने इसमें चॉकलेट ग्रेट की है, क्योंकि ये बच्चों की बहुत फेवरेट होती है और हमारे घर में जो छोटे भाई बहन होते हैं, ये खास उनकी डिमांड होती है। अब लीजिए, अब हम इसमें ये कलरफुल जेम्स मिला देंगे, जिससे में ये अट्रैक्टिव लगे दिखने में और सभी से शौक से खाएं। चॉकलेट तो मेरी भी बहुत फेवरेट है। तो लीजिए, ये हमारी जो डो है सेट हो चुका है। अब ये हाथ में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा। आप देख सकते हैं मैंने इसकी बॉल बना ली है एंड इसको अब हम फ्लैट सरफेस पे रख के बेल लेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने इसके लिए कुछ भी यूज़ नहीं किया। इसे डायरेक्ट हम राउंड बॉल बना के पॉलीथीन की लेयर के बीच में रख लेंगे और एक लेयर बना लेंगे, यानी रोटी की तरह एक राउंड बॉल बना लेंगे। टेढ़ी मेढ़ी भी हो गई तो चलेगा, क्योंकि हमारे पास गुजिया का मोल्ड है। अगर वो नहीं है फिर आपको थोड़ा सा इसे कटोरी से कट कर लें, अगर आप हाथ से बना रहे हैं तो। लीजिए, ये रेडी हो चुकी है। ये हमारी गुजिया की मोल्ड है जिसमें मैं ये डालूंगी, पर मैं आपको थोड़े बड़े में दिखाती हूँ। इसमें ये देखिए, इस तरह से हम किनारों से ध्यान रखते हुए इसमें डाल लेंगे और अब हम इसमें स्टफिंग करेंगे। चॉकलेट एंड जेम्स की जो स्टफिंग हमने रेडी की हुई है, हम इसमें डेढ़ चम्मच के करीब डालेंगे। आप बहुत ज़्यादा इसमें ना डालें क्योंकि फिर हैवी हो जाएगी और वो टूटने लगेगी। ये देखिए, मैंने काफ़ी इसमें डाले हैं, सभी कलर के जेम्स मैंने इसमें डाल दिए हैं और साथ में वाइट चॉकलेट ग्रेट की हुई और ब्लैक चॉकलेट के पीसेस, वाइट चॉकलेट के पीसेस, इसी तरह से आप इसमें डालें। ये देखिए, अब हमने ये डाल लिया है और अब इसे बहुत ही केयरफुली दोनों तरफ से पकड़ते हुए हम बंद कर लेंगे। चॉकलेट को ध्यान से पकड़ लें ताकि वो मिस ना हो। इस तरह से दोनों साइड इसके अंदर आने चाहिए और बिल्कुल हल्का सा दबाव दें। अगर आप ज़्यादा दबाव दे देंगे तो ये कट जाएगा किनारों से, इसलिए हल्का सा दबाएंगे और बाकी जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है, डो है, उसे हम निकाल देंगे इस तरह से चाकू की हेल्प से।
ये देखिए, अब ये देखिए कितनी सुंदर गुजिया रेडी हुई है। इसी तरह से हम अपनी गुजिया को रेडी कर सकते हैं। अब हम, मैं आपको एक और करके दिखा रही हूँ। आप फिर से इसे बेलें। बिल्कुल इसे ना तो बहुत मोटा रखें, ना ही बहुत पतला। मोटा रखेंगे तो इसमें क्रैक्स आ जाएंगे जब ये टर्न करेगी तो, एंड बारीक रखेंगे तो ये स्टफिंग को होल्ड नहीं कर पाएगी। इसलिए बिल्कुल मीडियम थिकनेस का इसको रखना है हमें और उसमें फिलिंग इस तरह से करें। आप इसमें और चीज़ें भी डाल सकते हैं, जो शॉर्ट बॉल्स आती हैं कलरफुल या और चीज़ें जो आप लाइक करें वो। इस मिठाई को बच्चों से लेकर बड़े तक सभी शौक से खाते हैं। ये देखिए, हल्का सा प्रेस करूंगी मैं बस। अब इसे खोल देंगे और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से रेडी हुई है। अगर आप थोड़ा मोटा बेल लेंगे तो वो टूटने लगेगी। आपको बिल्कुल मीडियम थिकनेस का रखना है इसे। बस आपको यहीं पर ध्यान देना है और ये हमारी गुजिया रेडी हो चुकी है। आप भी गुजिया बनाएं। आप चाहें तो इसे आप राउंड बॉल की शेप भी दे सकते हैं, वो भी इसमें सुंदर लगेगी। बस स्टफिंग हमें अपनी मनपसंद की चीज़ों की करनी है और इस लेयर के अंदर उसे फिल कर लेना है। तो आप भी इस चॉकलेट की स्वीट को बनाएं और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो हमें सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको पहले से मिल सके। तो ये देखिए, ये लॉलीपॉप भी हमने रेडी कर ली है। अब मैं आपको इसकी स्टफिंग खोल के दिखाती हूँ कि अंदर से किस तरह की रेडी हुई है। आप देख सकते हैं अच्छे से ये कट रही है और इसमें स्टफिंग देखिए, आप जिस चीज़ की भी करेंगे वो सुंदर दिखेगी। आप भी इसे बनाएं, खुद भी खाएं, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें। तो फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care, see you again.